हेलो, नमस्कार मेरे बच्चों, मैं अशोक कुमार साहू, आपका मेंटर, आपका करियर गाइड। स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने YouTube channel VOOGLY स्टूडियो में। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? हर हर VOOGLY, घर घर VOOGLY। दोस्तों, आप सबके लिए एक बार फिर से वापस केजीएफ सीरीज में एक बहुत ही शानदार क्लास लेकर के आज मैं आपको टीचिंग करने वाला हूं। दोस्तों, सिस्टम अपडेट चल रहा है, अभी ऑन किया तो सिस्टम अपडेट स्टार्ट हो गया। तो जब तक मैंने कहा कि भाई थोड़ी सी अपने साथियों से बातचीत कर लेता हूं और सोचा कि सिस्टम अपडेट होगा तब तक अपन थोड़ी बहुत गपशप लड़ा लेते हैं। तो प्यारे बच्चों, पहले बताइएगा क्या हालचाल है आप लोगों के। Yes, good evening you all, good evening Dheeraj, के के, कविता, यस नमस्ते, नमस्ते बेटा, क्या हालचाल है भैया? थोड़ी बातचीत कर लेता हूँ क्योंकि बाद में टाइम नहीं, नहीं मिलता है। अभी सिस्टम अपडेट हो रहा है, सिस्टम अपडेट हो तब तक हम बात कर सकते हैं और मैं आपसे थोड़ी बहुत आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो जानना चाहता हूँ कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है, क्या उसमें कोई बाधा है, तो प्लीज यू कैन राइट। हाल तो मैं तो फाइन हूँ भैया, मैं तो फाइन हूँ और 50% सिस्टम अपडेट हो चुका है। ये सिस्टम अपडेट होगा तब तक ही मैं आपसे बात करूंगा। आज तो कतई जहर लग रहे हो। <laughs> लव यू टू बेटा। यार हरेश, तू बहुत गजब की बातें करता है, दिल जीतने वाली। अंजलि, हाउ आर यू? मैं तो बढ़िया हूँ, बहुत दिन में मिले हैं आपसे, miss you so much. Miss you too बेटा, मिस यू टू। और मेरे बच्चों, कविता सर आप बहुत स्मार्ट हो, thank you, thank you, thank you dear, thank you. और बताइएगा आप तो कुछ खास बातें। Yes, miss you too Kamlesh, good evening बेटा। Indresh, good evening. Class regular ही चल रहा है बेटा, क्लास अटक रही है अभी तो नहीं अटक रहा है, वो तो कल अटक रहा था, आज तो सारा कुछ करेक्ट है मामला, आज अटकने जैसा कुछ भी नहीं है, ठीक है ना, आज तो सारा मामला करेक्ट है।
Nursing डे का सेलिब्रेशन, लर्नर द लर्नर आपने कहा है Nursing डे का सेलिब्रेशन बहुत बढ़िया किया है और नेक्स्ट सेलिब्रेशन जो मैं करूंगा उसमें आपका भी स्वागत है और आपका प्रेजेंस होना चाहिए नेक्स्ट ईयर। ठीक है, तैयार हैं? तो अगले साल का जो हम 12 मई सेलिब्रेट करेंगे, कौन-कौन आ रहा है आप में से सेलेक्ट होकर के जॉब लग करके आना है आपको। पूर्णिमा गुड इवनिंग सर, आपका बोलने का स्टाइल हीरो टाइप है। Thank you Saurabh Sagar, thank you, thank you my dear. Antima Sahu sir की लैंग्वेज में जब जागो तब सवेरा। Thank you Antima, thank you. Kavita sir ji Haryanvi में बोल देवा है, आप बहुत सुथरा लग रहा है। <laughs> थैंक यू। अच्छा तो कविता तुम हरियाणवी हो भाई, थैंक यू, थैंक यू, बहुत बढ़िया। सर यूट्यूब नहीं आते हो सून हो जाता है। रितु मैं समझ नहीं पाया। दिल्ली में भी आपकी क्लास लो सर प्लीज। प्रियंका जरूर लेंगे दिल्ली में भी। अंजलि गौर सर आप आ, किधर चले गए थे? अरे बेटा एक तो 12 मई का फंक्शन था, फिर मैं दिल्ली आया था बीच में जब सौरभ गांगुली ने मुझे नेशनल एजुकेटर के अवार्ड के लिए बुलाया तो उसमें बिजी हो गया। फिर उसके बाद में न्यू बैच आ गया 16 मई से, उसमें बिजी हो गया। अब थोड़ा रिलैक्स हुआ हूँ। जिम्मेदारियां बहुत है, आप समझते हैं। Nursing के तो हीरो ही साहू सर है, थैंक यू। <laughs> धीरज सर आपकी आवाज बहुत शानदार है, thank you Dheeraj, thank you. Sir आपकी वॉइस डायरेक्ट दिल को छूती है। Surendra thank you, thank you, thank you, love you dear. Sir आपका डांस अच्छा लगा। <laughs> धीरेन्द्र नेक्स्ट टाइम तुझे भी डांस करना है कोटा आकर के, पक्की बात। आ रहा है ना भाई? अरे आ रहे हो तुम में से कौन कौन आ रहा है पहले तो ये बताओ, पहले अटेंडेंस लगाओ कौन कौन आ रहा है मुझसे मिलने। और हो सकता है कि मुझसे मिलने से ही तुम्हारी कृपा अटक रही हो, मुझसे मिलते ही तुम्हारी जॉब लग जाए। <laughs> नीलम सर आपका क्लास बहुत इंटरेस्टिंग होता है। Barar thank you dear sir, love you so much. Neelam love you too dear. आज सिस्टम बहुत अच्छे से चल रहा है sir. <laughs> Mithilesh thank you, thank you sir, आप इतने दिन बाद मिले हैं, थैंक यू मिथिलेश, मिल गया ना। नेक्स्ट टाइम मुझे भी आना है, नेक्स्ट टाइम जरूर आप लोगों को सबको आना है। यस हम नेक्स्ट टाइम जरूर आएंगे, यस सबको आना है नेक्स्ट टाइम तो।
इस बार तो आप लोगों को मैंने बार बार मैसेज किए, बार बार इनविटेशन भेजा, लेकिन आप लोगों को पता नहीं, ट्रस्ट नहीं था, ट्रस्ट नहीं था शायद आप लोगों को कि सर सेलिब्रेशन करेंगे या नहीं करेंगे, या करेंगे तो किस तरह का होगा, छोटा मोटा तो नहीं होगा ना कहीं, ऐसा सोच रहे थे क्या? क्यों नहीं आए आप लोग? अंजलि, हम तो बहुत पास है sir, I am from Bundi. अच्छा बूंदी से हो तो फिर आप तो आ जाओ भाई, कोटा आ जाओ आप तो। मैं आऊँगा Nursing ऑफिसर बन के, आना है सबको आना है। हो गया start system, yes Harish system start हो गया है और अभी आपकी क्लास, आज का लेक्चर जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। बूंदी से बहुत पास है आप, हम आ सकते हैं। हाँ आ जाना बेटा, जिस दिन आपको टाइम मिले आ जाना। और यदि अगर ऑफलाइन क्लास ज्वाइन कर लो तो और भी अच्छी बात है, अगर आप ऑफलाइन आ सको तो आ जाओ, क्योंकि ऑफलाइन की तो बात और ही अलग होती है। सर उस दिन बारिश हो गई नहीं तो आते। <laughs> हम आने वाले हैं सर, जॉब करने लगे हैं। आ जाओ भाई आ जाओ। सर सबको क्लास बाइनरी मोड में अटेंड करने का बोलो। बाइनरी मोड में मतलब? सर ऑफलाइन में, यस। हरे दिल में हो तुम, आंखों में तुम हो, बोलो तुम्हें कैसे पढ़ाऊं। बेटा जो पढ़ा रहा हूँ सबको वो समझ में तो आता है ना। बारह बजे तक का टाइम होता है मेरा, दस से बारह। और लव यू। चलो बहुत बातें हो गई, अब क्लास शुरू करेंगे अपन। अरे दिल दे दिया है जान तुम्हें देंगे, दगा नहीं करेंगे सनम। ओ दिल दे दिया है जान तुम्हें देंगे, दगा नहीं करेंगे सनम। रुख जिंदगी ने मोड़ लिया ऐसा, <laughs> तुमने सोचा नहीं था कभी ऐसा। और रुख जिंदगी ने मोड़। अच्छा दो हज़ार सोलह, दो हज़ार उन्नीस वाले बैच से हैं। Very good very good very good. बीच में तेने पढ़ाई नहीं करी?
लाइक कर दो भैया, क्लास शुरू, लाइक कर दो जल्दी से। <laughs> अच्छा अच्छा अच्छा, ऑडिशन में आइए सर मुंबई में, इंडियन आइडल आ जाएंगे भैया, आप बुलाओगे तो आ जाएंगे, मुंबई भी आएंगे, टाइम निकालेंगे कैसे भी करके। जान नहीं सर ज्ञान दो, यस ज्ञान तो पूरा आपके लिए है। अरे जिंदगी ने मोड़, चलो आप स्टार्ट कर रहा हूँ, है ना। मोड़ लिया कैसा, हमने सोचा नहीं था कभी ऐसा, आता नहीं यकीन क्या से क्या हो गया, किस तरह तू मुझसे बेवफा हो गया, चैन मेरा ले लो, खुशी मेरी ले लो, ले लो जाने। चलिएगा शुरू कर रहा हूं बेटा, डायरी और पेन लेके बैठे। सबसे पहला क्वेश्चन सुनिएगा आज का। Which of the following is not a pillar of the women entrepreneurship platform, WEP जिसको कहते हैं, by the NITI Aayog? NITI Aayog ने इनमें से कौन सा वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप के पिलर के रूप में नहीं रखा हुआ है? विचार शक्ति, कर्म शक्ति, इच्छा शक्ति, ज्ञान शक्ति। दोस्तों याद रखना, जो नीति आयोग था, नीति आयोग है मतलब था क्या, नीति आयोग ने वेमेन्स के एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ाने के लिए वेब पोर्टल का डेवलपमेंट किया, वेब स्कीम का डेवलपमेंट किया, जिसके पिलर होते हैं ये कर्म शक्ति, इच्छा शक्ति, ज्ञान शक्ति। कर्म शक्ति, इच्छा शक्ति और ज्ञान शक्ति। कौन सा इसका पिलर नहीं है? विचार शक्ति नहीं है, और so the A option right answer है। चलिएगा क्वेश्चन नंबर टू। मेरे बच्चों, what is the natural family planning? इनमें से कौन सा method natural family planning method है? पहला, having the sexual intercourse irrespective of any period. Any period यानी कि सेफ पीरियड भी और बाकी रिस्की पीरियड भी सेक्सुअल इंटरकोर्स करेंगे तो ये कोई फैमिली प्लानिंग का मेथड नहीं होगा। तो याद रखना, not having sexual intercourse in any time, ये कोई बात नहीं होती। Having sexual intercourse with the help of contraceptives, contraceptives natural नहीं है और Sexual intercourse नहीं रखना, that is not a method of the family planning, ये फैमिली प्लानिंग मेथड नहीं है। तो only not having the sexual intercourse on the particular days when the women is the fertile. मेरे बच्चों याद रखिएगा, इस ड्यूरेशन में फीमेल्स को sexual intercourse should be avoided and this method is a very best safest natural method for the family planning, and so the D option is the right answer guys. Okay भैया, now see the question number 3. According to Alma Ata, elements of the PSC are, Alma Ata के अकॉर्डिंग PSC के कितने एलिमेंट्स होते हैं? 8, 3, 6 या 5? How many number of the elements of PSC according to Alma Ata? दोस्तों अल्मा आटा के अकॉर्डिंग पीएससी के जो एलिमेंट्स होते हैं टोटल कितने एलिमेंट्स होते हैं? Total number of elements equal to 8 elements होते हैं दोस्तों, इसलिए A option is the right answer. Clear हो गया बेटा यहां तक? नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे फोर्थ, which cells are destroyed by the HIV? दोस्तों जिसको एचआईवी वायरस का इंफेक्शन हो जाता है तो एचआईवी वायरस इनमें से कौन सी सेल्स को डिस्ट्रॉय करेगा? डियर स्टूडेंट याद रखना, टी ए हेल्पर कोई सेल नहीं होता है, के हेल्पर नहीं होता है, वाई हेल्पर नहीं होता है, टी हेल्पर सेल जिन्हें हम सी डी फोर सेल कहते हैं, सी डी फोर प्लस सेल्स का नॉर्मली काउंट रहता है माय डियर स्टूडेंट 900 से 1500 सेल्स पर एम एम क्यूब। यदि अगर 200 से कम सेल्स हो जाती हैं सी डी फोर तो person is consider as the AIDS affected. And guys, the HIV virus destroying the cells, which cells, then you will answer T helper cell, और इन्हीं का दूसरा नाम होता है CD4. C option is the right answer. Now see the question number 5. Gas gangrene is caused by which of the following microorganism? दोस्तों आप जानते हैं एक होता है वेट गैंग्रीन, एक होता है ड्राई गैंग्रीन, एक होता है गैस गैंग्रीन। तीन टाइप के गैंग्रीन होते हैं, gas gangrene, wet gangrene and dry gangrene. My dear student आपसे पूछ रहे हैं गैस गैंग्रीन कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से होता है और इसके पैथोजन का नाम होता है बेटा क्लोस्ट्रीडियम परफिंजेंस। ये लार्ज इंटेस्टाइन में पाया जाने वाला कमेंशियल बैक्टीरिया भी होता है। B option is the right answer. Now see the question number 6. What is the shape of the lymph nodes? हमारा जो लिम्फेटिक सिस्टम है इसके लिम्फ नोड्स का शेप क्या होता है? प्यारे बच्चों आपको बताना है लिम्फ नोड्स के शेप के बारे में, क्या ये ट्यूबुलर, सर्कुलर, क्यूबॉइडल या किडनी शेप। और dear student you should be know about this very well कि lymph nodes always kidney shape के होते हैं। कैसे? किडनी शेप के या ओवल शेप के होते हैं। तो प्यारे बच्चों लिम्फ नोड्स का शेप होता है किडनी शेप या फिर ओवल शेप। अंडरस्टैंड बेटा, क्लियर है ना? D option is the right answer. Now see the question number 7. Epidemiological triad does not include. Epidemiological triad में किसे इंक्लूड नहीं किया जाता है? Host, agent, risk factor, environment. You know it very well now. Is very simple question. My dear student, risk factor is not a part of the epidemiological triad and so the C option is the right answer. Tamraj Kilves, काफी दिनों में मिले हो बेटा, बहुत पुराने स्टूडेंट हो आप। क्लास लाइक कर दो बेटा, जिसने लाइक नहीं कर रखा है माय डियर फ्रेंड्स तो उसे लाइक कर दीजिएगा। Now see the question number 8. A blanket from a child with the chicken pox is likely to be contaminated with the virus <clears throat> that causes chicken pox. What is the blanket called? एक पेशेंट है चिकन पॉक्स वाला और उसको जो ब्लैंकेट यूज किया गया वो ब्लैंकेट किसी और को चिकन पॉक्स कर देगा, तो इसमें ब्लैंकेट क्या कहलाएगा? फॉर्मेट, होस्ट, पैथोजन या वेक्टर? और माय डियर स्टूडेंट याद रखिएगा, <clears throat> होस्ट भी नहीं है, पैथोजन भी नहीं है और वेक्टर भी नहीं है, तो इस क्वेश्चन का आंसर आप एलिमिनेशन मेथड से भी कर सकते हैं यदि आपको नहीं आता है तो। तो इसे क्या कहा जाएगा? फॉर्मेट इसे बोला जाएगा जो इंफेक्शन को ट्रांसमिट कर रहा है। My dear student, question number 9 is that which committee was constituted for strengthening the medical educational and support manpower? Medical education और सपोर्ट मैनपावर को एनकरेज करने के लिए, स्ट्रेंथन करने के लिए कौन सा कमिटी बनाया गया था? करतार सिंह, श्रीवास्तव, जंगलवाला या Bohar committee? Which committee was constituted? तो guys you know that medical education को एम्पावर करने के लिए श्रीवास्तव कमेटी का गठन किया गया था। Which committee was constituted to empower the medical education and the and the educational and the support man-power? Guys, which committee was constituted? Then your answer Srivastava. अब इसी क्वेश्चन को मैं आपसे रिवर्स पूछूंगा। Mahesh Bijarniya, thank you so much बेटा, thank you so much dear for your love and the faith and your trust for the VOOGLY. I love you a lot, thanks a lot. My every family member is the my Very very valued family member. Dear students, आप सब मेरे Nursing ऑफिसर, मेरे Nursing फैमिली के जो मेंबर्स हैं उनके लिए मुझे जीना है। आप सबको एक बेहतर डायरेक्शन देना, एक अच्छा एजुकेशन सिस्टम देना, यही मेन मोटो है VOOGLY के प्लेटफॉर्म का। और दोस्तों VOOGLY प्लेटफॉर्म आप सबका प्लेटफॉर्म है, आप सबके लिए इसलिए बनाया गया है और मैं इसके अंदर आपका सारा फर्ज पूरा कर रहा हूं ताकि आपको एक आपकी मंजिल की प्राप्ति हो सके, आपको सही एजुकेशन सिस्टम से जोड़ा जा सके। तो प्यारे बच्चों, श्रीवास्तव कमेटी को रिवर्स पूछूंगा तो कहा जाएगा what is the purpose for the constitution of the Srivastava committee. Srivastava committee को किस क्यों मेनली गठित किया गया था? तो आपका आंसर होगा कि sir it is constitute for strengthening the medical education and support the man power. Tamraj Kalvesh sir, आपकी वजह से NORCET में 3200 रैंक आई है और आपके हर वीडियो देख रहा हूं और आपके ओल्ड वीडियो की बुक में नोट्स बनाता हूं। सॉरी लाइव नहीं आ पा रहा, थैंक यू डियर। और इसी तरह से आपको जज्बे के साथ मेहनत करना है। तो अपनी जो क्लासेस है VOOGLY, उसका एक एक लेक्चर मेरे बच्चों बहुत भारी होता है। एक एक लेक्चर इतना ज्यादा सटीक क्लास होता है कि आपको सिलेक्शन बहुत आसान लगने लगेगा, पेपर बहुत आसान लगने लगेगा। और बहुत कुछ पढ़ा रखा है मैंने, टोटल 750 क्लासेस आप सबके लिए मैंने पढ़ाया हुआ है और जरूर देखना। एक क्लास अभी कल ही मैं, थोड़े ही दिन पहले, एक दो दिन पहले मैंने पढ़ाया था होकिंस डिजीज वाला क्लास, ये जरूर आप सबको देखना है। Question number 10, the treatment of tuberculosis is called as the DOTS treatment because हम ट्यूबरक्लोसिस के ट्रीटमेंट को डॉट्स कहते हैं। कारण पूछ रहा हूं क्यों कहते हो? बिकॉज कम्युनिकेबल डिजीज है, DOTS indicate the name of the drug या treatment given under the observation. My dear student, जो डॉट्स के अंदर ट्रीटमेंट मेडिकेशंस दिए जाते हैं वो डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन में दिए जाते हैं, डायरेक्ट सुपरविजन में दिए जाते हैं और इसलिए इस वाली स्कीम को नाम दिया गया डॉट्स स्कीम। तो सही आंसर होगा treatment given under the observation. C option is the right answer. Now see the question number 11. Which method is used to remove the temporary hardness of water? My dear student, water का temporary hardness remove करने का कौन सा मेथड होता है? Base exchange, permutate, Clark या all of the above. And you know that temporary hardness को remove करने के लिए which method is used, then answer will be the Clark method. मेरे बच्चों वाटर हार्डनेस रिमूव करने का क्लार्क मेथड एक ऐसा मेथड होता है that is used to remove the temporary hardness of the water. अरे क्रिस्टल क्लियर है ना? एक बार जोर से नारा लगा दो मेरे गजोधर, हर हर VOOGLY घर घर VOOGLY। प्यारे बच्चों एक बार जोरदार नारा लगा दो, हर हर VOOGLY घर घर VOOGLY।
और VOOGLY है तो मुमकिन है। फिर आगे बढ़ूंगा। शाबाश, यस बॉइलिंग भी होता है, लेकिन हमें डिसीजन लेना है जो ऑप्शन हमें दिए हैं उनमें से एक मेथड का, ठीक है ना। VOOGLY है तो मुमकिन है, हर हर VOOGLY घर घर VOOGLY। Angel, thank you so much for giving lot of star, thank you Angel. Next देखिए, नेक्स्ट देखिएगा question number 12, the characteristic of the faeces in the enteric fever. दोस्तों एंटेरिक फीवर में जो फीसेस पास करता है पेशेंट, उसका क्या कैरेक्टरिस्टिक होता है, किस तरह का फीसेस आता है, राइस वाटर डायरिया या पी सूप डायरिया। और मेरे बच्चों is a very important question, जो पेशेंट है आपके पास एंटेरिक फीवर का, तो एंटेरिक फीवर के केस में पी सूप डायरिया होता है और कॉलेरा के पेशेंट्स के अंदर ये वाला आंसर आपको देना है। तो कॉलेरा में rice water stool is the feature of cholera, but the pea soup stool is the feature of enteric fever. So the B option is the right answer. Now see the question number 13. Which solvent is used for the dilution of BCG vaccine? BCG vaccine को डाइल्यूशन के लिए कौन सा सॉल्यूशन यूज करते हैं? Distilled water, normal saline, general tap water या any available water. My dear student, when you want to dissolve the BCG vaccine, then always prefer the NS या normal saline. B option is the right answer. So guys, you should know that. ध्यान से देखना दोस्तों, BCG vaccine should be always diluted into the normal saline or NS. Now see the question number 14. A disease occurring at the irregular interval and only in a few places is called. जब कोई डिजीज इरेगुलर इंटरवल में हो रहा है और कुछ विशेष चुनिंदा स्थानों में ही ऐसा डिजीज हो रहा है, तो ऐसे डिजीज को क्या कहते हैं? स्पोरेडिक, एंडेमिक, एपिडेमिक या पेंडेमिक। और my dear student, you know that ऐसी डिजीज जो फ्लक्चुएट होती है, इरेगुलर पीरियड्स में होती है, डियर स्टूडेंट, ऐसे डिजीज को स्पोरेडिक डिजीज बोला जाता है। A option is the right answer. Clear है मेरे बच्चों? Now see the question number 15. What does the G stand for the Gobardhan Yojana? जो गोवर्धन योजना है ना, इसमें जी का क्या मीन्स होता है? जी मीन्स क्या होता है?
और जी मीन्स होता है मेरे बच्चों गैल्वेनाइजिंग। क्या होता है? गैल्वेनाइजिंग। ओ का मीन्स होता है organic, O means organic, and मेरे बच्चों बी का means bio and A means agro and R means resources. तो आप देखिएगा जी ओ बी ए आर। और ये स्कीम गांव के अंदर गोबर वगैरह डीकंपोजिशन जो है, जो कंपोस्ट मटेरियल है उसको आ, सही ढंग से स्टोर करके उससे गैस प्रोडक्शन करना, उससे फर्टिलाइजर्स बनाना, इसके लिए विलेज लेवल पर government and ministry of the water and sanitation ने एक स्कीम लॉन्च किया था, उसका नाम था गोवर्धन स्कीम। और इसके अंदर जी का मीन्स होता है गैल्वेनाइजिंग, ओ मीन्स होता है ऑर्गेनिक, क्योंकि प्रोडक्ट जो भी इसमें यूज कर रहे हैं that is all organic, then bio agro resources. Okay बेटा, this is the Govardhan scheme and so the A option is the right answer. Now see the question number 17. Gujarat government launched the Purna project to eliminate the malnutrition among the girls in the age group of the 14 to 18. Purna stand for. Purna का मीन्स क्या होता है? पूर्णा जो योजना है गुजरात के अंदर चलती है, इसमें पूर्णा शब्द का क्या मीन्स है? क्या anyone know about this? Purna means होता है prevention of under nutrition and the reduction of nutritional anaemia. Purna means क्या होता है बेटा? Prevention of the under nutrition, prevention of under nutrition and reduction of the nutritional anaemia. तो न्यूट्रिशनल एनीमिया का रिडक्शन करना और अंडर न्यूट्रिशन का प्रिवेंशन करना ही पूर्णा योजना का मुख्य उद्देश्य है। So the A option is right answer guys. Now see the question number 18. A mosquito bite a person who subsequently developed the fever and the rashes. What type of transmission would this be? इसे आप एक मॉस्किटो के बाइट करने से एक पर्सन को रैशेज एंड फीवर हुआ है, तो इस तरह का जो ट्रांसमिशन हुआ है उस ट्रांसमिशन को आप क्या कहेंगे? Mechanical vector, biological vector, direct contact या व्हीकल ट्रांसमिशन। तो my dear student, जब कभी भी कोई भी ऐसे लिविंग ऑर्गेनिज्म के द्वारा जब डिजीज का ट्रांसमिशन होता है तो उसे वेक्टर कहते हैं, और ये मॉस्किटो कर रहा है, लिविंग ऑर्गेनिज्म कर रहा है, इसलिए इसे बायोलॉजिकल वेक्टर ट्रांसमिशन बोला जाएगा। क्लियर है?
Biological vector transmission इसे कहा जाएगा। B option is the right answer. Understand मेरे बच्चों? Now see the question number 19. Which one amongst the following is not a Millennium Development Goal? दिए हुए ऑप्शंस में से कौन सा मिलेनियम डेवलपमेंट गोल नहीं है? First is the improve maternal health, combat the HIV, AIDS, malaria and other disease, ensure the environmental sustainability, develop a local partnership for the development. Which is not a goal, which is not a Millennium Development Goal. Dear student, MDG का गोल कौन सा नहीं है? तो first, improve the maternal health is the Millennium Developmental Goal, understand? Then the combat HIV, AIDS, malaria and other disease is also the goal. Ensure the environmental sustainability is also the goal. And one is the not goal for the Millennium Development. Then answer is the D option. Understand guys? Now see the question number 20. Janani Shishu Suraksha Yojana is a scheme operating under the Janani Shishu Suraksha Yojana को कौन सा एजेंसी ऑपरेट करता है? ICDS, NRHM, NHM या NUHM? My dear student, JSSY Janani Shishu Suraksha Yojana को NHM ऑपरेट करता है। कौन करता है? NHM. आप सबका आंसर गलत है। NRHM जो आंसर कर रहे हैं that is not the right answer. Janani Shishu Suraksha Yojana is operated by the NHM. कौन ऑपरेट करता है? नेशनल हेल्थ मिशन के द्वारा इसे ऑपरेट किया जाता है। अंडरस्टैंड मेरे बच्चों? C option right answer. Now see the question number 21. Psychoanalytical theory was developed by. Psychoanalytical theory किसने दिया था, किसने डेवलप किया था? और right answer is that Sigmund Freud. First option is correct. Okay, now moving for the question number 22. Sleep walking is otherwise called. दोस्तों नींद में चलने को क्या कहा जाता है? Somnambulism, somnokinesis, insomnia, enuresis. My dear student, in the question number 22, just moving or walking in the sleep is called क्या कहते हैं मेरे बच्चों? सोमनोएम्बुलिज्म इसे कहा जाता है। सोमनो मीन्स नींद में, एम्बोलिज्म मीन्स चलना। तो A option is the right answer. Now see the question number 23. Definitive treatment of all type of the phobias. हर तरह के फोबिया के लिए कौन सा डेफिनेटिव ट्रीटमेंट किया जाता है? और आप जानते हैं एक डीसेंसिटाइजेशन होता है, तो कौन सा therapy is useful in all type of the phobias? Then right answer is the behaviour therapy सबसे ज्यादा पॉपुलर थेरेपी होता है, that is used in case of the all type of phobias. Clear है मेरे बच्चों यहाँ तक? बोलो भाई। अरे बात समझ में तो आता है ना? अरे आज आता है समझ में, क्रिस्टल क्लियर है यहाँ तक मेरे बच्चों? आपको इतने अच्छे ढंग से प्रिपरेशन करना है कि एग्जाम में जब आप जाओ तो कॉन्फिडेंस आपका बढ़ा हुआ होना चाहिए। अच्छा कॉन्फिडेंस लेके जाना एग्जाम में। इसके लिए, अच्छे कॉन्फिडेंस के लिए और नेगेटिव मार्किंग को कम करने के लिए ज्यादा से ज्यादा आपको क्वेश्चन सोल्व करना चाहिए। अगर क्वेश्चन सोल्विंग आपने अच्छा अपना एक टारगेट पूरा कर लिया कि भाई मैं टेन थाउजेंड क्वेश्चन करूँगा NORCET से पहले तक, ऐसा एक लक्ष्य बना लें कि NORCET से पहले तक मुझे इतने क्वेश्चन करना है और उनको दो से तीन बार रिपीट करना है, तो आपका NORCET मेरे बच्चों बहुत आसान हो जाएगा, काफी इजीली आप उससे निकाल लेंगे। क्लियर है? और मैं हूँ, आप कोई भी सजेशन पूछिए मेरे नंबर पे, आपको व्हाट्सअप करना है केवल, और अगर जरूरत पड़े तो आप बहुत रेयरली अगर मैं आपको कहूँ तो आप कॉल कर सकते हो। मेरे बच्चों आपकी मदद के लिए आपका बड़ा भाई आपके साथ खड़ा हुआ है, हर संभव मदद आपको पहुँचाने वाला हूँ, हर तरह से आपको हेल्प मिलेगी। डोंट वरी, आप अकेले नहीं हैं, मैं आपको गाइड करूँगा, लेकिन बस आप अपना मानस बनाएँ और आपको एक अच्छे डिसीजन के साथ, अच्छी एनर्जी के साथ आगे बढ़ना है, फिर मैं आपकी मदद के लिए तैयार हूँ। तो मेरे बच्चों नंबर मेरा नहीं है आपके पास, ये वाले नंबर पे eight nine four seven eight seven nine one four three, इस पे आप कभी भी मैसेज कर दें। अगर मैसेज का रिप्लाई नहीं आया है तो पेशेंस रखना, कई बार मेरा शेड्यूल दिन भर बिजी चलता है क्लासेस की वजह से, जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा मैं आपका जवाब दे दूँगा, और जरूरत पड़ी तो मैं आपको कह दूँगा कि भाई आप इस टाइम पर कॉल कर लेना, आप बात कर लेना, ठीक है बेटा। Now see the question number 24, who is the first psychiatric nurse? दोस्तों सबसे पहला साइकेट्रिक नर्स कौन है? Hildegard, then Linda Richard, Sigmund Freud, Jane Watson. और you know that her student ये तो जान ही चाहे, कम से कम याद रखे कम से कम कि Linda Richard was the first psychiatric nurse. B option was the right answer. Question number 25, Parkinson disease is caused by. मेरे बच्चों पार्किंसन डिजीज किस कारण से होती है? किस कारण से होती है? एक रीजन आइडेंटिफाई करके बताइएगा किस कारण से पार्किंसन होता है। Death of brain cell due to the old age. और वी नो दैट पार्किंसन जो होता है सबस्टेंशिया निग्रा की वजह से होता है, और substantia nigra centre release the dopamine, और डोपामिन की अगर इंपेयरमेंट हो जाती है, ऐसी सेल डैमेज हो जाती है, तो व्यक्ति को, पर्सन को पार्किंसन हो जाता है। मेरे बच्चों क्रिस्टल क्लियर है ना? तो what is the reason for the Parkinson? Then the reduce the amount of the dopamine और reduce the Number of the dopamine releasing cells. Okay बेटा, C option right answer. Now see the question number 26. Methanol का एंटीडोट बताना है। <clears throat> Which is the antidote for the methanol? तो put your answer guys, which is the antidote for the methanol? तो मेथेनॉल का एंटीडोट भी इथेनॉल ही होता है। A option is the right answer. Understand? तो मेथेनॉल का एंटीडोट सब लोग एक बार बोलना मेरे साथ, what is the antidote for the methanol? Then answer will be the ethanol. क्या आंसर होगा? इथेनॉल। और इथेनॉल का पूछे तो मेथेनॉल, और मेथेनॉल के लिए पूछे तो इथेनॉल। क्लियर है? याद रहेगा ना? अब भूलोगे तो नहीं ना आगे से किसी एग्जाम के अंदर अगर ये सवाल आता है तो। क्लियर है बेटा? नेक्स्ट क्वेश्चन करिएगा। कीमो, क्रोनोथेरेपी इज, क्रोनोथेरेपी क्या होती है? Manipulating the patient sleep schedule, manipulating the patient's environment, adjusting to stimuli, adjusting to working hours. मेरे बच्चों क्रोनोथेरेपी, और इसे लगा लो आप पहले तो, वेरी इंपॉर्टेंट। क्रोनोथेरेपी जो होता है ये किसे कहते हैं? तो क्रोनोथेरेपी का मतलब होता है पेशेंट का जो स्लीप वेक साइकिल है ना, स्लीप वेक साइकिल के अंदर मैनिपुलेशन करके और इसकी दिनचर्या को सही करना ही क्रोनोथेरेपी कहलाता है। अंडरस्टैंड? जिनको नींद नहीं आती है, जिन्हें, अ, इंसोम्निया की प्रॉब्लम है, उन लोगों को क्रोनोथेरेपी किया जाता है। तो just this is the manipulation of the patient sleep schedule. A option is the right answer. याद रखोगे ना आप, स्लीप शेड्यूल को मैनिपुलेट करना क्या कहलाता है? चलो एक बार आंसर पुट करना देखें। Manipulation of the sleep schedule of a patient is called, क्या कहते हैं? Manipulation of the sleep schedule of a patient is called, क्या बोला जाता है dear students? Then you will answer guys कि क्या कहते हैं बेटा? इसे कहते हैं क्रोनोथेरेपी। वेरी गुड, शाबाश, एक्सीलेंट, ग्रेट। अंडरस्टैंड? सबको आ गया? आ गया ना सबको? चलिएगा, शाबाश। Now see the question number 28। Autistic child show the, autistic child क्या शो करता है? Not wanting to eat, crying for the attention, catatonic like rigidity, enjoying the being with the people. What is the feature of the patient, feature of a child with the autism? Autistic child होता है जो क्या करता है? कैटाटोनिक लाइक रिजिडिटी शो करता है। क्या करता है बेटा? Catatonic like rigidity is the feature of autism.
Autistic child का क्या फीचर है फ्यूचर में याद रखना। What is the feature of the autistic child? Then catatonic like rigidity. बोलो सब एक बार मेरे साथ, क्या आंसर होगा इसका, एक बार बोलना सब लोग, रिपीट करो। Catatonic like rigidity is the feature of. अगर रिवर्स क्वेश्चन करता हूं तो आंसर क्या करना है सर, ऑटिस्टिक चाइल्ड का फीचर है। ओके बेटा, तो B C option is the right answer. Question number 29, rapid succession of incomplete ideas is called. Ideas का, uh, रैपिडली सक्सेशन होना, शिफ्टिंग होना क्या कहलाता है? Flat effect, flight of idea, derailment या फ्लडिंग। तो my dear student, rapid shifting of the ideas, rapid succession of the ideas in the psychiatric, this is called as the flight of the ideas. जल्दी जल्दी आइडियाज से यानी कि टॉकिंग से शिफ्टिंग करना, this is called flight of the ideas. Now see the question number 30, best prophylaxis for the febrile seizure. Febrile seizure के लिए सबसे बेटर प्रोफाइलैक्टिक मेडिकेशन कौन सा है? Phenytoin, diazepam, diazepam, phenobarbitone, acetaminophen. तो which is a prophylactic? Yes, Deepak Gautam, thank you dear, thank you, thank you so much. My dear student, you know that best prophylactic for the febrile seizure is that the diazepam is the right answer. So the D option is correct, guys. Clear हो गया है? Now see the question number 32. A major side effect of the haloperidol. Haloperidol is a antipsychotic medication. ये मानसिक रूप से जो बीमार लोग हैं उनको दिया जाने वाला एंटीसाइकोटिक ड्रग होता है। और एंटीसाइकोटिक ड्रग्स के हम जानते हैं क्या मेजर साइड इफेक्ट्स होते हैं, तो इनकी वजह से मेरे बच्चों एक्स्ट्रा पिरामिडल रिएक्शंस होती हैं, ईपीएस हो जाता है, extra pyramidal symptoms, and so the C option is the right answer. Now see the question number 33. A classical feature of the OSAS. OSAS का फुल फॉर्म समझिए पहले, इसका full form obstructive sleep apnoea syndrome. Obstructive type से होने वाला sleep apnoea syndrome, this is the OSAS. तो ओसेस का एक क्वेश्चन तो याद रखना है आपको फुल फॉर्म का, क्या याद रखेंगे? फुल फॉर्म। एक बार बोलना सब लोग, चाहे से टाइप नहीं करें, केवल केवल आप अपने तौर पे अपने आप में रिपीट कर लो एक बार। ओसिस का फुल फॉर्म क्या है बेटा? ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया सिंड्रोम। क्या है? ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया सिंड्रोम। तो ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया सिंड्रोम का क्लासिकल फीचर होता है स्नोरिंग करना। A option is the right answer. Now see the question number 34।
OCD is best managed with the which of following psychotherapy? Obsessive compulsive disorder जो होता है कौन सी साइकोथेरेपी के द्वारा बेस्ट मैनेज किया जाता है? First is the psychodynamic, interpersonal, cognitive behaviour, supportive psychotherapy, which is the best therapy for the OCD. और ओसीडी के लिए सबसे बेस्ट साइकोथेरेपी होती है कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी, यानी कि CBT. Understand guys, CBT is the best for the, CBT is the best for the, किसके लिए बेस्ट है? तो मेरे बच्चों CBT is best for the OCD patients. Now see the question number 35. The most important factor in a therapeutic relationship is, दोस्तों जो थेरेप्यूटिक रिलेशनशिप आप पेशेंट के साथ क्रिएट करते हैं उसके अंदर सबसे बेस्ट फैक्टर क्या होता है? तो देन ट्रस्ट। और मैं भी हमेशा एक ही बात आप सबसे कहता हूं कि एक बार ट्रस्ट करके देखें आप VOOGLY पर, और फिर आपको किस तरह से मैं काबिल बनाता हूं। आपने चाहे कोचिंग किया हुआ है या आपने कहीं से प्रिपरेशन किया हुआ है या आप कहीं भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, मेरे बच्चों छोड़ दो, आप एक दिन के लिए, एक दिन के लिए मेरे पास आके देखो, आपको समझ में आएगा कि वाकई में पढ़-, पढ़ाने का या पढ़ाई करने का जो मेथड होता है, सही मेथड होता है, रियल टीचिंग होती है, वो आप हमारे पास आके देखोगे। मेरे बच्चों मैं बड़ी बात नहीं कर रहा हूं, केवल इतना कह रहा हूं कि एक बार फैत करके देखो, एक बार मौका दीजिए आप VOOGLY सर को, और देखिएगा आपके भविष्य को बनाने में कैसे जी जान लगा दूंगा। आपके लिए, आपके भविष्य को अपने हाथों से गढ़ने के लिए जितना भी मैं मेहनत कर पाऊंगा दोस्तों करूंगा और लगा दूंगा जान आप सबके लिए। तो आप केवल मेरे ऊपर फैत करें, आपका ट्रस्ट करें एक बार, और फिर बाकी जिम्मेदारी मुझ पे छोड़ें, क्या करना है ये मैं करूंगा। मेरे बच्चों याद रखना, क्वेश्चन पे आता हूं। हमसे क्वेश्चन कह रहा है कि थेराप्यूटिक रिलेशनशिप, जैसे हम और आपके बिटवीन एक रिलेशनशिप जो है, इसमें सबसे ज्यादा मुख्य कंपोनेंट क्या है? तो सबसे ज्यादा मुख्य कंपोनेंट है दोस्तों ट्रस्ट। क्या है? Trust. A option is the right answer. Now see the question number 36। मेरे बच्चों, common risk factor in the patient with severe depression. Severe depression के लोगों को सबसे ज्यादा खतरा किस बात का होता है? फटीगेबिलिटी, हेलुसिनेशन, एजिटेशन या सुसाइडल टेंडेंसी। जो रिस्की पेशेंट होते हैं, जो भी डिप्रेशन के पेशेंट होते हैं, वो सुसाइड कर सकते हैं। उनको हमेशा क्लोज ऑब्जर्वेशन में, क्लोज सुपरविजन में रखना चाहिए, because the major depression patient have the more probability to commit the suicide. Okay my dear students, so the D option is the right answer. अरे गजोधर, बात समझ में आ रहा है यहां तक? एक बार मुझे बता दीजिएगा कि सर यहां तक बिल्कुल ओके है। क्वेश्चन 36 क्वेश्चन हम कर चुके हैं और बहुत जल्दी हमारा 50 क्वेश्चन का टारगेट हम छूने वाले हैं। और ये आज हमारा लेक्चर नंबर 23 है। इससे पहले की क्लासेस जो आपने नहीं कंप्लीट किया है तो कंप्लीट कर लेना, क्योंकि डे बाय डे क्लासेस बढ़ती जाएंगी और आप पे वर्कलोड भी बढ़ता जाएगा। तो चलिएगा, सूरज ने कुछ कहा है कि जिसका भरोसा साहू सर पे हो उनकी मंजिल सिर्फ कामयाबी भी कामयाबी ही होगी। वेरी गुड सूरज, आपने जो फैत दिखाया इसके लिए मैं आपको सैल्यूट करता हूं मेरे दोस्त। Thank you so much, love you. यही फैत मुझे मेरे सभी Nurses साथियों का जीतना है। ये ट्रस्ट, ये फैत जो है दोस्तों, आपको एक दिन कामयाब बना के रहूंगा, ये मैंने ठानी है, खुद से नहीं, किसी और से नहीं, खुद से ये वादा किया है। कहा है हमें एक पल भी नहीं गंवाना है। बदल जाओ वक्त के साथ या फिर वक्त बदलना सीखो, मजबूरियों को मत कोसो, हर हाल में चलना सीखो। दोस्तों बदल जाओ वक्त के साथ या वक्त बदलना सीखो, मत कोसो मजबूरियों को, हर हाल में चलना सीखो। जिस मेहनत से तू आज भाग रहा है वही कल तुझे सफलता दिलाएगी। झोंक खुद को इस आग में, यही आग तुझे हीरा बनाएगी। और एक दिन तू हीरा बन के दुनिया के सामने जब निखर के आएगा ना दोस्त, तो दुनिया तुझे सैल्यूट करेगी। चलिए 38 क्वेश्चन नंबर 38, what are the total score in mini mental status examination? MMSE के अंदर बेटा टोटल स्कोर कितना होता है? MMSE साइकेट्रिक का बहुत इंपॉर्टेंट टूल है। तो mental mini mental status examination के अंदर 30 स्कोर मैक्सिमम होता है total score, B option right answer. 39 देखेंगे, omega sign is seen in which of the following. और ये सवाल पूछा था दोस्तों एक बार AIIMS भोपाल के अंदर, कहां पूछा गया था? AIIMS भोपाल ने पूछा था कि ओमेगा साइन कौन सी डिजीज का साइन होता है। वेरी गुड। तो ओमेगा साइन से मेरा मतलब होता है कि इस तरह से आपका पेशेंट बैठा रहता है। जिसको डिप्रेशन होता है वो किसी से बात नहीं करेगा, ऐसे करके बैठा रहेगा, अपनी गर्दन को हेड को डाउन करके एक एकांत में बैठा रहेगा। इस साइन को देख करके और विशेषज्ञों ने कहा इसे ओमेगा साइन और ये डिप्रेशन को इंडिकेट करता है। Question number 40. Rama is admitted in the psychiatric ward and refused to eat the breakfast by stating that the food is poisoned. This kind of response is an example of. यदि आपका पेशेंट आपसे कहता है जीवन की हर समस्या ट्रैफिक की लाल बत्ती की तरह होती है, थोड़ा साथ रखने पर अपने आप हरी हो जाती है। यस, आपसे कह रहा हूं कि एक पेशेंट है जो आपसे कह रहा है कि उसके खाने में किसी ने पॉइजन मिक्स कर दिया है, तो बताइए इसको कौन सी प्रॉब्लम है। दोस्तों इसे प्रॉब्लम हो रहा है डिल्यूशन का। किसका? डिल्यूशन का, यानी कि जो यहाँ पर पेशेंट जो कंडीशन जाहिर कर रहा है उसके अंदर इसको एक ऐसा बिलीफ हो रहा है, शूडो बिलीफ हो रहा है, जिसमें ये कह रहा है कि नई पॉइजन मिला रखा है, मेरे खाने में जहर है। ऐसा अगर क्लाइंट कह रहा है, अनशेकेबल बिलीफ अगर इसको हो रहा है, अनशेकेबल फॉल्स बिलीफ, क्या है डिल्यूशन? अनशेकेबल, जो आप कोशिश भी कर लेंगे तो भी नहीं बदल पाओगे इस पेशेंट की सोच को। Unshakable false belief, false belief is called as the delusion. Now question number 41. Which of the following condition is an early symptom of myasthenia gravis? Myasthenia gravis का early symptom कौन सा होता है? कौन सा is the, which is the early symptom for the myasthenia gravis? Then dear student, you know that ptosis is the right answer for the myasthenia gravis. A option is correct. Now see the question number 43. Lead poisoning is also known as. दोस्तों लेड पॉइजनिंग को और क्या कहा जाता है? और इसे लेड पॉइजनिंग को हम और क्या कहते हैं? प्लम्बिज्म भी इसे बोला जाता है। लेड पॉइजनिंग को और प्लम्बिज्म कहा जाता है दोस्तों। B option is the right answer. Understand? Now see the question number 44. Logan bow is used post operatively after the surgical repair of. दोस्तों लोगन बो कौन सी सर्जरी के बाद में यूज किया जाता है? Cleft lip, oesophageal, inguinal hernia, hiatal hernia. तो लोगन बो is a tool that is post-operatively used after which surgery? Then the right answer is that the cleft lip or the cleft palate surgery के बाद यूज किया जाता है Logan bow. A option is the right answer. Now see the question number 45. Spasm of the facial muscles occurs in. दोस्तों फेशियल मसल का स्पाज्म कौन सी प्रॉब्लम में होता है? कौन सी टाइप की डिजीज में फेशियल मसल्स का स्पाज्म हो जाता है? और इसे हम कहते हैं चॉस्टेक साइन। क्या कहते हैं? तो टिटेनी के टू साइन होते हैं, Chvostek and the Trousseau's. Okay मेरे बच्चों, तो Trousseau's and Chvostek are the sign of the tetany. C option is the right answer. And hypocalcaemia भी आप आंसर कर सकते थे। Okay, now question number 46, complication of bronchiectasis is. Bronchiectasis की वजह से कौन-कौन से कॉम्प्लिकेशंस होते हैं? लंग्स का एब्सिस, एम्पाइमा या रिकरेंट निमोनिया या ऑल ऑफ द अबो। और dear student you should know that कि जब किसी को ब्रोंकिएक्टेसिस होता है तो इसकी वजह से लंग्स में एब्सेस भी हो जाता है, एम्पाइमा भी हो जाता है और बार-बार इसे निमोनिया भी होता है। And so the all of these are the right answer, यानी कि D option is the correct. Now see the question number 47. My dear student, which among the following diabetes mellitus is the characterized by damage to the beta cell? कौन सा diabetes mellitus beta cell damage होने से हो जाता है? तो right answer is the type 1 diabetes mellitus, जिसको हम कहते हैं इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज मेलाइटस, और टाइप 2 को हम कहते हैं non insulin dependent diabetes mellitus. तो दो टाइप के diabetes mellitus, ID and NID. Right answer is the A option. Understand? Now see the question number 48. Low or absent glucose in the CSF indicate. CSF के अंदर ग्लूकोज का डिक्रीज हो जाना या बिल्कुल एब्सेंट हो जाना, इनमें से कौन से इंफेक्शन को इंडिकेट करता है? तो जब कभी भी मेरे बच्चों बैक्टीरियल इंफेक्शन होगा तो इसको कैसे याद रखोगे आप लोग? तो समझना, सीएसएफ के अंदर ग्लूकोज का डिक्रीज होना बैक्टीरियल इंफेक्शन को इंडिकेट करता है। तो आप मुझसे कहेंगे कि सर जो बाकी ग्लूकोज था वो कहाँ गया? तो भाई बैक्टीरिया ने खा लिया। किसने झीम लिया? झीमना समझते हो ना? अरे झीमना समझते हो क्या? झीमना जानते हो?
तो ग्लूकोज क्यों घटा सर? अरे भाई ग्लूकोज इसलिए घटा क्योंकि बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया था और बैक्टीरियाज ने भी सीएसएफ में से ग्लूकोज का कंजप्शन कर लिया है। इसलिए ऑलवेज याद रखेंगे कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन यदि हुए तो सीएसएफ में ग्लूकोज रिड्यूस हो जाएगा, घट जाएगा। ओके मेरे बच्चों, ये option is the right answer. Question 49 देखना आप, Levin shunt is done in. Levin shunt जो होता है वो कौन सी टाइप की कंडीशन में यूज करते हैं? लेविन शंट जो होता है दोस्तों ये यूज किया जाता है, कब यूज करते हो? पिंसेश, संतोष, लेविन शंट एस्टेरिक्सिस एसाइट्स के पेशेंट्स को यूज करते हैं। असाइट्स के पेशेंट्स में एब्डोमिनल फ्लूइड को रिलीज करने के लिए भी यूजेस अ स्पेशल शंट। और आपसे ये रिवर्स क्वेश्चन करूंगा मैं टेस्ट के अंदर कि असाइट्स के पेशेंट्स के लिए which shunt is used, then you will answer Levin shunt. Okay, now see the question number 50 and is your last question. Cushing syndrome will produce increased. Cushing syndrome यदि होता है तो कुशिंग सिंड्रोम होता है माय डियर स्टूडेंट क्या, कौन सा हार्मोन बढ़ने से? कॉर्टिसोल बढ़ने से, कॉर्टिसोल इंक्रीज होने से। और कॉर्टिसोल यदि अगर इंक्रीज होता है तो कॉर्टिसोल की वजह से ब्लड का ग्लूकोज लेवल बढ़ता है और इसलिए क्लाइंट को क्या हो जाता है, बॉडी के अंदर ग्लूकोज का डिपोजिशन हो जाता है, यानी कि इसका जो एब्डोमेन है वो एनलार्ज हो जाता है, ओबेसिटी इसको हो जाता है। क्या हो जाता है? ओबेसिटी हो जाता है। लोअर थाइस के ऊपर भी फैट का डिपोजिशन हो जाता है, तो सुप्रा क्लेविकुलर फैट पैड डिपोजिशन आपने सुना होगा। और सुप्रा क्लेविकुलर एरिया में फैट पैड डिपोजिशन होने से पेशेंट को काइफोसिस हो जाता है। ये फीचर है किसका? कुशिंग सिंड्रोम का। तो कुशिंग सिंड्रोम में क्या हुआ स्पेशल? कॉर्टिसोल बढ़ा एंड ग्लूकोज बढ़ा एंड ग्लूकोज कन्वर्ट होके फैट बनाएगा और फैट जमा हो जाता है यहां पर, और फैट जमा होने से पेशेंट को काइफोसिस हो जाता है। तो काइफोसिस या supraclavicular fat deposition is the feature of the Cushing syndrome. My dear student, आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, love you all, wish you all the best. और यदि प्रिपरेशन करना आपको कंटिन्यू प्रिपरेशन करना है और एक बार रिवाइज करना है या फुल प्रिपरेशन करना है तो अभी अभी मेरा बैच स्टार्ट हुआ है, ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों मोड के अंदर। आप जिस भी तरह से पढ़ना चाहते हैं मेरे साथ, साहू सर के साथ, you are most welcome in my institute. Thank you so much, love you guys, wish you all the best. Har Har VOOGLY, घर घर VOOGLY.